वेलकम टू एंजिनरिंग एज्यूगेशन माई नेम इस पार्थ जोसी एन वी आर डिसकसिंग अबोव डिपलोमा मिकेनिकल सेकंड सेमेश्टर सबजेक्ट मट्रियल साइन्स एन मेटलर्ची आपड़े खबर चे रितना एंजिनरिंग मट्रियल ते ते नू पेलू चेप्टर चे अन्य पेला चेप्टर माँ आपड़े सु वस्तू चे तो के पाई वीद प्रकानी डेफिनेशन्स चे अन्य सोल्डिफिकेशन कई रितना मेटल नू थाई चे तेना अमुक प्राइमरी वस्तू बदी आवे ली चे तो आपड़े जोई है तो कई रितना आपड़े MCQ पुछाई सके तो आपड़े जोई है पेलो MCQ resistance of a material against any external forces is termed as तो के आईया एक definition पुछे लीजे कि जारे material उपर कोई पन बाहियाबढ़ आपड़े त्यारे यी अंदर थी का एक वस्तू रिजिस्ट कर से ही बाहियाबढ़ने तो यी वस्तू ने सूं के हमाँ आपड़े तो आपड़े नी definition जो यानो चवाब आउसे strength प्रेक्चर सामे इनो प्रतिकार करवाना material ना गुणदर मने strength काया चे बीजो एमसी की जो ये the property of material to resist any elastic deformation is termed as same पेला नी जेम अद थे व्याखियाद पूछे लीजे A. Stiffness, B. Ardness, C. Strength, D. Malleability तो यानो जवाब आउसे stiffness अवे stiffness नी definition आपणने सूं किये चे के जारे कोईपण वस्तू उपर elastic deformation थाई अन्य ते येनों resist करे ये material ना गुणदर मने तेनी stiffness कहे चे तो आनो जवाब आउसे A. Stiffness, 3.0 MCQ. Resistance developed by surface of any material is termed as अवे आपणने जानिये चीए के hardness नी कई रितना आपणने चकासी सकीए के चारे कोईपण material उपर कसारा सामे अथवा तो scratch के एनी सामे प्रतिकार करवानी जेनिक शमता हुई तेने ते material नी hardness के वावावे चे तो आहीं option आप एलाचे A. Stiffness, B. Hardness, C. Strength, D. Creep तो एनो जवाब आवे hardness कारण के material रेजिस्ट करवा माटे नो आपनने चिद्दू छे के resist के material ने आपड़े करिये के पाई चैरे एनी उपर कोईपण material आपड़े रेजिस्ट करतू हुई कोईपण कसार हो छे के scratch छे के इबधी वस्तुने तो एननी तेनी material नी hardness के वावा मावे छे अब चोथो MCQ Permanent deformation of a material with respect to time due to constant load and variable temperature is termed as A. Elasticity B. Isotropy C. Hardness D. Creep तो आनो जवाब आवे creep same as per definition के जारे कोईपण material उपर लांबा समय सुधी एक सर्खो load अथवा तो एक सर्खा temperature ये कोईपण वस्तु काम करती होई अने तेना कार्णे तेनू deformation थाई एडले के तेमा भंगाण बनवानी शक्यता रिये तो ते भंगाण ना कार्णे तेमा थवेला deformation ने तेनी creep काये छे पांच मों MCQ Property by virtue of which material can absorb strain energy without plastic deformation is called as A. Creep B. Ductility C. Resilience D. Fatigue तो एनो जहब आवे C. Resilience अने सुकारण तो केके as per definition कई रित तो के भाई resilience नी आपने चे छे ए कहे छे के भाई च्यारे plastic deformation थाया वगर तेना माजे strain energy चनरेट जे थाया एटले के यहना लंबाई मा फेरफार आवे strain नी व्याखे आपड़े कई ची का delta L by L के जह एननी लंबाई मा कोई पन प्रकार नो फेरफार आवे तेने आपड़े strain कई ची है तो एनने आमा plastic deformation आईवा वगर एटले के भंगान पईडा वगर तेमा जे लंबाई मा फेरफार आवतो ओई तेने आपड़े resilience कई ची है तो आनो जवावाव से C resilience छट्ठू coordinate number of close pack structure is अब यह आपने पुछे ला जे चार ओप्शन 16, 12, 8 अने चौद तो आपने खबर चे के close pack क्या क्या चे तो के सवथी पेला close pack छे FCC अने HCP face centered cubic अने hexagonal close pack आ बे close pack छे चेहरे BCC एडले के body centered cubic अने simple cubic यह बे close pack न थी तो आपने यह close pack नू पुछे लूजे तो close pack नी आकृत्ती मुझाब आपड़े चोईए तो तेमा FCC अने HCP मा बहिमा बार कोडिनेट उपर एना अनुओ आवेला हसे जहरे BCC मा 8 अनुओ आवेला हसे अने simple cubic मा 6 अनुओ आवेला हसे तो आमा आपने close pack पुछेलू चेता आपना जवब आवे B बार अवे सात्मों MCQ P upon A into Newton per mm square is equation for finding हवे अहीं आपड़े जोईए तो वीद प्रकार ना आपड़े equations आपड़े पणी गएला छिए तो ए प्रमाने force upon area Newton per mm square is the equation for finding तो हवे दबान बाई क्षेत्रफड नूँ जे equation छे इकेमा नूँ छे आमा थी तो के strain, stress, density अथवादो stress तो एमा थी आपने खबर छे के भई stress नूँ equation जे छे के भई sigma जे ने आपड़े कई है छी के भई sigma is equal to P upon A तो लेके force upon area Newton per mm square अवे आ एक आपने एक्जांपल तरीके आप्रस्चन ने लई सक्के अने जे एतला आपने बिजाजे छे आपड़ा equations इबदाज equation ने आपड़े find करवा पड़े equations ने आपड़े find करिया पची खबर पड़े कोई पन प्रकार नू equation आमा आरी ते पुछाई सके के भई आनो कदाच आपने एकम पन पुछाई सके आकोनो एकम छे तो ये पन आपड़े त्यानमा रेवु पड़े which of the following material I'll use as electromagnetic material a. Conductive material b. Resistive material c. Semiconductor material अन्ने d. Superconductive material तो आनो जोब आवे Superconductive material हवे जेरे आपड़े जानिया ची के भई कोईपण वस्तु माथी material माती electricity नुँ वहन कई रितना थाई जे तेने येनली Conductive material नुँ आपड़े कई सके तो जे प्रमाणमा वधार electricity पास थाई सकती हो येने आपड़े वधार कंड़क्टिव माट्रियल और जे ओची electricity पास थाती हो ये मेंने आपड़े ओचु कंड़क्टिव माट्रियल कई सके कह भई चेमाएनने रिजिस्टन्स वधारे छे येने आपड़े एंजिरिंग नी बासामा कई तो Conductive material सेमी कंड़क्टिव माट्रियल अने सुपर कंड़क्टिव माट्रियल आपड़े ने कई सके अब आपने ये पुछेल हुचेक पड़े इलेक्ट्रो मेग्नेटिक माट्रियल माँ कई वस्तु न आपड़े उपयोग करी सके क्या मेट्रियल नो उपयोग आपड़े इलेक्ट्रो मेग्नेटिक माट्रियल बनावाँ माटे करी सके तो जबब आवे सुपर कंड़क्टिव मट्रियल सुकाम कारण के इना सुपर कंड़क्टिव मट्रियल हीटिंग इफेक्ट एन लोसीज आर नोट जनरेटेट सो इट्स यूज अज एलेक्ट्रो मेगनेटिक मट्रियल ज्यारे एमा थी अंदर थी हीटिंग लोस अन्य हीटिंग इफेक्ट जारे उच्चू टेंपरेचर जाई कोईपन वेट्रियल नुटेंपरेचर जारे आपड़े वदारिये छीए त्यारे एमा अमुक प्रकारना चेंजिस हाउता होई छे अन्य लोस थाता होई रेजिस्टिवीटी एनी जे चे ए प्लस और माइनस सही सकती होई तो इवस्तु जे सुपरकंड़क्टिव मट्रियल चे एमा नथी राती ते माटे आपड़े एनो प्योग इलेक्ट्रो मेगनेटिक मट्रियल तरीके करी सक्के छी तो आनो जोह भावसे D सुपरकंड़क्टिव मट्रियल कुलिंग कर्व इज रिप्रेजेंटेड बाइ वीच ओफ द फोलोईंग हवे कुलिंग कर्व जे आपड़े जोयो के पैच्यारे कोईपन मट्रियल ने गरम करव मा आवे जे त्यारे तेनू घं माथी प्रवाही मा रूपांतरान थाई छे अने जहें उच्छा ताप मनेती आपने निच्छा ताप मनतर अफ एने पाचू लेहावियेची तियारेंब प्रवाही मांती घं़ मारू पांतराण थाईचे तो ए जे प्रक्रिया छे एनने आपणे cooling curve तरीके दर्सावी सक्के तो cooling curve क्या रिप्रेजन्ट करे छे क्या क्या terms ने रिप्रेजन्ट करे छे ए अहीं आपने पुछ वामा आविव छे A. Temperature vs. Density B. Temperature vs. Time C. Speed vs. Time D. None of the above तो हवे आमा आपने खबर छे के बाई जे cooling curve छे ए temperature vs. Time नो करव छे के जेटलू temperature उपरगिव के अथवा तो आपने जेटलू temperature घटाएड़ू अन्ने respect to केटलो time केटली कल्ला केटली minute अथवा तो केटली second जे लाइगी इप्रमान आपने जे करव दोर ये तेने cooling करव केवाई छे तो आपने जो ये केबाई कई रितना आवे जवाब तो केके B. Temperature vs. Time Which of the following is the properties of metallic bond? आपने विवित प्रकारना bonds बनी गएला छे Covalent bond ने बताए प्रकारना Metallic bonds तो केके metallic bond नी आपने properties पुछेली छे तो के A. Melting point and boiling point is high के पाई तेनो गलन बिंदू अने boiling point नो जे होई एकदम हाई हसे तो केके हाँ metallic bond मा ए वस्तु सक्या छे It's having a ductility जे material हसे ये ductile material हाई से तो तनियता तेनी जे हसे ये वदार हासे तो केके काईमी वीरूपन जे ये ये आमा थातु हसे material मा E. येमा थातु होई तो येने सुके वाई तो केके ductile material अवे तो ये metallic bond मा ductility होई सके Heat and electricity can easily pass through it उसमा अने विद्यूत नो शू भाहा कासे येटले येमा थी ते पास थाई सक्तु हसे तो केके ए पन होई सके तो आनो जवाब आवे D. all of the above येटले के melting point and boiling point is I. B. It's having ductility. C. heat and electricity can easily pass through it अने त्रणे वस्तु आपने गुण धर्मो तेना metallic bonds ना चे येटले येनो जवाब आवे D. all of the above अवे आजे आटिया शुदिनू आपणा 10 क्वेस्टन जे जोई MCQ ना आना प्रमाणे ना बिजा गणा पन MCQ बनी सके जेमके जेतली आपनी definitions चे बदी definitions प्रमाणे में जेम किदू ये प्रमाणे equations प्रमाणे equations प्रति पाजी metallic bond नी properties चे बनी properties जे चे अनुओन जे चे बिसीसी, एफसीसी, एचसीपी ना जे आक्रूतियो जे चे तेना प्रमाणे अलग-अलग भीत प्रकारना MCQ आपने पुछाई सके तो आपने तेना follow-up लेवा चरूरी चे अन्य आ वीडियो केवो लागियो ते आमने चणावो अन्य अभार आपनो आ वीडियो चोवा माटे अन्य आ चेनल ने like, share अन्य सब्सक्राइब करवा विननती